ये बात उन दिनों की है जब बुद्धा मरवन में अपना समय व्यतीत कर रहे थे। इस समय तक बुद्ध की प्रसिद्धी दूर दूर तक फैल चुकी थी। बहुत दूर दूर से लोग अपनी चिंताओं और परेशानियों का समाधान खोजने उनके पास आते थे। ऐसे ही एक दिन जब बुद्धा मरवन में अपने शिश्यों को प्रवचन दे रहे थे तो एक अधेड उम्र का व्यक्ति अपने 20-21 वर्ष के पुत्र को अपने साथ लिए बुद्ध की तरफ चला आ रहा था। जब वे प्रवचन स्थल के पास पहुँच गए तो एक नजर बुद्ध ने उन पर डाली और इशारे से बैठने के लिए कहा। जब प्रवचन समाप्त हो गया और सभी लोग वहां से चले गए तो बुद्ध ने उस व्यक्ति को अपने पास बुलाया और बैठने के लिए कहा। वहां चारों तरफ हर्याली च्छाई हुई थी, मौसम बहुत सुहाना था और तरह तरह के पक्षियों की आवाजें गूंज रही थी, ऐसा नजारा देखकर उस व्यक्ति को अंदर से असीम शान्ती महसूस हो रही थी। इसके बाद बुद्ध ने उस व्यक्ति से आने का कारण पूछा, तो इस पर व्यक्ति ने कहा, हे तथागत मैं दो दिन की लंबी यात्रा करके अपने पुत्र को आप से मिलवाने लाया हूँ, ये मेरा एकलोता पुत्र है और ये हर समय ठका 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 रहता है, ऐसा लगता है जैसे इसके अंदर कोई जान ही नहीं है, कोई प्रान ही नहीं है, इसका स्वभाव भी काफी चिड़-च मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, इसके साथ हो क्या रहा है तथागत, मैं अपने पुत्र के स्वास्थे को लेकर बहुत चिंतित हूँ, जब मैं अपने पुत्र को वैधजी के पास लेकर गया, तो उन्होंने कुछ आशद ही दी और कहा, अपने पुत्र को तनाव कम ले के लिए कहो, वो अपने दिमाग में बहुत अधिक तनाव लेता है, इसलिए उसकी ऐसी हालत हो गई है, लेकिन मुझे उनके बहुत समझाने के बाद भी तनाव का मतलब समझ नहीं आया, मुझे नहीं पता कि तनाव होता क्या है, ये किन कारणों से आता है और उसे कैसे इध्यान से देखते हैं, उसके चेहरे को देखते हैं, उसकी आँखों को देखते हैं, और फिर उसके हाथों की नब्स को भी देखते हैं, ये सारी विध्य करने के पश्चात, बुद्ध उस व्यक्ती से कहते हैं, तनाव लेना तो कोई नहीं चाहता, लेकिन फिर भी यह त तनाव लोगों के दिमाग को दीमक की तरह पकड़ लेता है और व्यक्ति जान भी नहीं पाता कि वह तनाव में जी रहा है लेकिन अगर व्यक्ति तनाव के कारणों को अच्छे से समझ लेता है और तनाव के बारे में कोई ऐसा पैमाना बना लेता है जिससे वह जान सकें कि व दूर भटक रहा होता है कलपनाओं में होता है तो उसके शरीर और मन के बीच एक दूरी पैदा हो जाती है यह दूरी जितनी अधिक होगी व्यक्ति उतनी ही ज्यादा बेहोशी की अवस्था में होता है और शरीर वह मन के बीच की इसी दूरी इसी खिंचाव को तनाव कहा जा आखिर कोई पसंदीदा खेल खेलने के बाद व्यक्ति चुस्ती और प्रसन्नता से क्यों भर जाता है। इसके बाद बुद्ध ने कहा, तनाव पैदा होने के मुख्य आठ कारण होते हैं और जिसने इन कारणों को समझ लिया, वो जीवन भर तनाव मुक्त रह सकता है। मुख्य कारणों में सबसे पहला कारण है अति महत्वा कांक्षी होना। महत्वा कांक्षी होना अच्छी बात है। लेकिन क्या कभी आपने इस बात पर ध्यान दिया है कि इनसान के लक्ष कभी पूरे ही नहीं होते। उसका एक लक्ष पूरा हुआ नहीं कि वह दूसरे की तरफ भागने लगता है। दूसरा पूरा हुआ तो तीसरे की तरफ। और इस तरीके से वो अपने लक्षों को पाने के लिए जिंदगी भर गोल-गोल घूमता रहता है। इसीलिए जो व्यक्तियती महत्वा कांक्शी होता है, जिसने बड़े बड़े लक्षे बनाएं होते हैं, वह वर्तमान में कभी रह ही नहीं पाता। उसका मन सदैव भविष्य की योजनाएं बनाने में ही व्यस्त रहता है। उसका शरीर तो वर्तमान में रहता है, लेकिन उसका मन भविश्य में ही लगा रहता है, जिससे मन और शरीर के बीच दूरी पैदा हो जाती है, और वह तनाव भरी जिन्दगी जीने लगता है। बुद्ध के मुह से यह बात सुन, उस लड़के ने कहा, हे बुद्ध, तो फिर इसका मतलब है कि हमें लक्ष नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि लक्ष बनाना भी तो महत्वा कांग्शा ही है। इस पर बुद्ध ने कहा, जीवन में लक्ष बनाना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन समस्या तब उत्पन्न होती है, जब वो अपना पूरा ध्यान उस लक्ष से मिलने वाले परिणाम पर ही लगा देते हैं, और उसके परिणाम की चिंता करते रहते हैं। व्यक्ति को वर्तमान में जीना आना चाहिए, आप लक्ष बनाईए और उस लक्ष की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत करिए। लेकिन साथ ही साथ आपको इस बात का भी ज्यान होना चाहिए, कि आप अभी वर्तमान में जी रहे हैं और वर्तमान ही सत्य है। बुद्ध ने आगे कहा, तनाव का दूसरा सबसे बड़ा कारण है इरश्या। जब व्यक्ति इरश्या और जलन से भर जाता है, तो उसका मन अंदर से सड़ने लगता है। इरश्या एक आंतरिक घाव है, व्यक्ति के शरीर का घाव तो भर सकता है, लेकिन आंतरिक घाव यानि मन का घाव कभी नहीं भर सकता इसलिए व्यक्ति को दूसरे की खुशी और तरक्की से कभी इरश्या नहीं करनी चाहिए क्योंकि यह तनाव का कारण है इसके बाद बुध्ध ने तनाव का अगला कारण बताते हुए कहा कि नापसंद काम करने से भी मन में तनाव पैदा होता है जो काम करना हमें पसंद ही नहीं है जिस काम में हमारी रुची ही नहीं है उस काम में हमारा मन लग ही नहीं पाएगा हमारा शरीर तो वहीं बैठा रहेगा लेकिन हमारा मन कलपनाओं की उडान भरेगा जिससे शरीर और मन के बीच दूरी पैदा हो जाती है और व्यक्ति तनाव ग्रस्थ हो जाता है। इसी लिए इनसान को हमेशा अपनी रुची के अनुसार ही कार्य करना चाहिए। अगर व्यक्ति ने ये पता कर लिया कि उसे कौन सा काम करना पसंद है और वो उसी काम को अपने जीवन का लक्ष बना लेता है तो फिर वो काम उसके लिए काम नहीं बलकि खेल बन जाता है। फिर बुद्ध ने कहा तनाव का छोथा कारण होता है किसी दूसरे से अपेक्षाय रखना। बुद्ध ने उस व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए कहा। तुम्हारा बेटा तुम्हारे अनुसार काम नहीं कर रहा और वो नहीं बन पा रहा जो तुम्हारे दिमाग को तनाव पकड़ लेगा। और अगर पूरी तरह से तनाव मुक्त रहना है तो दूसरों से अपेक्षा रखना ही बंद कर दो। व्यक्ति को हो सकता है तो फिर क्या व्यक्ति जीवन भर तनाव में ही जिएगा। इसका जवाब देते हुए बुध ने कहा कि इनसान को ये बात समझनी चाहिए कि हमारा जीवन दुखों का आधार है। जैसे जैसे हमारा जीवन आगे बढ़ता है इसमें दुख आते हैं बीमारियां आती हैं और फिर अंत में मृत्यू भी आती हैं तो बीमारियां इनसान के जीवन का अभिन्न अंग है। कोई इनसे बच नहीं सकता बस किसी के जीवन में ये समय से पहले आ जाती है तो किसी के बाद में पर आती सब को है। जब इंसान का मन इस बात को अच्छे से समझ लेगा, तो फिर वह अपनी बिमारी के बारे में सोच सोच कर ज्यादा तनाव नहीं लेगा, क्योंकि यह हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है, और इसके लिए व्यक्ति को शारीरिक रूप से भी अभ्यास करते रहना चाहिए, कुछ लोगों के दिमाग में कोई विचार आया नहीं है कि वो बिना सोचे समझे, उस पर काम करना शुरू कर देते हैं, और जब उस काम में उन्हें असफलता मिलती है, तो वह तनाव से भर जाते हैं, क्योंकि उन्होंने उस काम को शुरू करने से पहले उसके बारे में इसलिए व्यक्ति को अपनी योजनाओं को ठीक से समझने के लिए पूरा समय देना चाहिए, ताकि बाद में उस योजना की वजह से तनाव पैदा ना हो, तनाव का सात्वा सबसे बड़ा कारण होता है, टाल मठोल करना, आज के काम को कल पर टालना, आप लोगों ने ये कह पहावत तो सुनी होगी कि आलस्य इंसान के शरीर का सबसे बड़ा शत्रू है, इंसान आलस्य की वजह से आज के काम को कल के लिए टाल देता है, और फिर काम को टालना उसकी आदत बन जाती है, काम को कल पर टालने वाले व्यक्ति का काम कभी भी समय पर पूरा नहीं हो पात तो वह उतना अच्छा नहीं हो पाता जितना अच्छा उसे किया जा सकता था। और फिर यह बात व्यक्ति के अंदर तनाव पैदा करती है। लेकिन काम को टालना या काम को एकदम अंत समय पर करना एक आदत है। इसलिए व्यक्ति ना चाहते हुए भी बार बार अपनी इस आ काम को टालने की आदत छोड़नी पड़ेगी और यह तभी संभव है जब व्यक्ति काम को समय से पहले खत्म करने का निश्चय करें। सबसे आखिरी और सबसे प्रमुख कारण जो तनाव का होता है वो है ज्यादा सोचना। लगातार सोचते रहना भी एक बिमारी है। और इसलिए व्यक्ति को ज्यादा सोचने की आदत पर लगाम लगाना चाहिए। इसके लिए जितना हो सके खुद को काम में व्यस्त रखना चाहिए। और हर दिन ध्यान का अभ्यास करने को अपने जीवन का हिस्सा बना लेना चाहिए। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो प जोड़ कर कहा, हे बुद्ध, मेरा पुत्र तो अभी मात्र 20 वर्ष का ही है, और इसमें अभी इतनी समझ भी नहीं है कि यह आपकी बताई सारी बातों का एक साथ पालन कर सकें। जिस समय जो काम कर रहे हो, उस समय पर सिर्फ उसी काम को करो, सिर्फ उस पर ही अपना पूरा ध्यान लगाओ, और अगर तुम्हारा मन इधर उधर भटक जाता है, तो जैसे ही तुम्हें याद आए, फिर से वापस अपने मन को उसी काम में लगा दो, ये सबसे आसान और अच सिर्फ चलने पर लगा दो, इस से तुम्हारा मन और तुम्हारा शरीर दोनों एक जगह पर केंद्रित रहेंगे, दोनों के बीच दूरी पैदा नहीं होगी, जो कि तनाव का मुख्य कारण होती है, दोस्तों आज की युवा पीढ़ी एक ही समय पर दो दो तीन तीन काम करन की आदी हो चुकी है, जैसे फोन पर बात करते हुए गाड़ी चलाना, खाना खाते हुए टीवी देखना या फोन चलाना और फिर इनकी शिकायत रहती है कि मैं तनाव में जी रहा हूँ, मेरा मन अशांत रहता है, मैं चिड़-चिड़ा सा हो गया हूँ, जब कोई व्यक्त इसी एक ही समय पर तीन-तीन काम करेगा, तो तनाव पैदा होना तो स्वाभाविक है, क्योंकि दिमाग तो एक समय पर पूरा ध्यान लगा कर सिर्फ एक ही काम कर सकता है। प्लीज इसे शेर जरूर करें, तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, ऐसी ही एक नई और रोचक बुद्धा समयक वाणी के साथ, तब तक के लिए आप अपना खयाल रखिए। धन्यवाद, नमो बुद्धाए।